Hello students, welcome here again on my channel JANKARI HITT, myself Hit Abhilashi Sharma. Accountancy से रिलेटेड बड़ा इंपॉर्टेंट वीडियो आज हम शेयर करेंगे, that is about depreciation. Very important topic of accountancy. Hindi में इसे मूल्यह्रास कहते हैं भाई। इसकी बात करेंगे, meaning, features, causes and basic contents. और सबसे बड़ी बात होगी methods of providing depreciation with numerical as practical problem. Methods को भी समझेंगे और साथ में depreciation कैसे कैलकुलेट करते हैं प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स के थ्रू देखेंगे। Let's move ahead with me to talk these topics in today's video. Yes students, very important alerts for all of you. ध्यान से see the video in complete till last to get complete content and see the video on full screen of your device. पूरी वीडियो देखें अगर पूरा ज्ञान लेना है, और साथ में जो भी डिवाइस आप यूज कर रहे हो पहले पूरी स्क्रीन करके फिर देखें, तभी कंटेंट समझ आएगा। तो आओ देखते हैं बात क्या है आज के content. Let's learn about depreciation here on JANKARI HITT channel of Hit Abhilashi Sharma. It's myself. Yes students, what is depreciation? Depreciation क्या है? मूल्यह्रास। और हिंदी में तो अगर थोड़ा मुश्किल लगता है, पंजाबी में एक बड़ा सिंपल सा शब्द है घिसावट, घिस जाना। तो बात शुरू करते हैं घिस जाने से। Depreciation is the permanent, continuing and gradual fall in the value of fixed assets due to wear and tear in the use, accident, passage of time, obsolescence or fall in market price. मतलब क्या है depreciation? गिरावट आ जानी, मूल्यह्रास। किसी भी फिक्स एसेट्स की वैल्यू में लगातार आने वाली गिरावट को, क्यों आती है गिरावट? Due to wear and tear, उसको जब हम यूज करते हैं, एक्सीडेंटल कॉजेज हो सकते हैं, पासेस ऑफ टाइम, समय के व्यतीत होने के साथ मूल्य में गिरावट आ जाती है, उसका अप्रचलन हो जाता है, टेक्नोलॉजी चेंज हो जाती है, मार्केट प्राइस में वैसे ही फॉल हो जाए उसके। अगर मार्केट प्राइस में नई वस्तुओं की वैल्यू भी लगातार उसकी गिर रही है, फॉल इन मार्केट प्राइस इसे कहते हैं, तो फिक्स एसेट जो हम business में यूज करते हैं उसमें आने वाली उस गिरावट को या मूल्यह्रास को depreciation कहते हैं। समझ लगा? तो इसको और क्लियर करते हैं। Depreciation in accounting terms, जब हम accountancy के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, depreciation is defined as the reduction, ध्यान से जो मैं कह रहा हूं, as a reduction of recorded cost of fixed assets. जो हमारे पास फिक्स एसेट की जो रिकॉर्डेड कॉस्ट है हमारी बुक्स में, उसमें आने वाले ना सिस्टमेटिक मैनर, एक लगातार सिस्टमेटिक से ढंग से उसमें आने वाली गिरावट को हम क्या कहते हैं? Depreciation. Until the value of assets become zero or negligible, और ये गिरावट तब तक आती जाती है जब तक उस एसेट्स की वैल्यू ऑलमोस्ट बिल्कुल नेग्लिजेबल हो जाए, बिल्कुल नामात्र या जीरो हो जाए।
An example of fix assets are, हम जानते हैं कि फिक्स एसेट्स क्या हैं, स्थायी संपत्तियां क्या होती हैं बिजनेस में, building, furniture, office equipment, machinery जो लंबे समय तक चलती हैं वो सारी फिक्स एसेट्स। एक बात ध्यान रखना, land is the only exception which can't be depreciated as the value of land appreciate with the time. जमीन को हम डेप्रिशिएटेड के रूप में नहीं यूज करते क्योंकि depreciation लैंड पर नहीं आती, ऐसा माना जाता है। हमें जनरली देखने को भी मिलता है कई बार जो ज़मीन ली होती है उसकी वैल्यू कम होगी, मार्केट वैल्यू, बट उसको यूज़ करने से उसकी वैल्यू में कोई कमी नहीं आती from accounting point of view. ध्यान रखना इस बात को। तो बात करते हैं आगे हम depreciation होती क्यों है अभी। मैंने जब इसको डिफाइन किया तो बताया आपको, आप देख रहे हो ये कार खरीदी है अभी बिजनेस ने, 20 साल उसकी लाइफ है, 20 साल में वो घसती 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 कम होती घटती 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 कार की वैल्यू यहां तक आ गई। क्यों आई? वियर एंड टीयर, जब उसको यूज करते हैं, जैसे वियर होता है पहनना, कपड़ों को पहनना, ऐसे ही एसेट्स को यूज करना, उसका फट जाना, टूट फूट जाना, डिके खराब हो जाना, किसी एसेट की ए, जो उसकी एक्चुअल हालत होती है टाइम के साथ उसमें खराब हो जाती है, वो हालत नहीं रहती जो नई चमचमाती होती है। डिस्ट्रक्शन, कोई भी एक्सीडेंटल कॉजेज हो उसमें वो एक्सीडेंटल कॉजेज के कारण उसका कोई भाग टूट फूट जाए। और ऑब्सोलेसेंस, ऑब्सोलेसेंस क्या होता है, लोगों का अब उस वस्तु में विश्वास ही ना रहे, अविश्वास की भावना पैदा हो जाए, अप्रचलन हो जाए जिसको कहते हैं, क्योंकि मार्केट में उसके अल्टरनेटिव यूजेस हैं, उससे बेटर परफॉर्मर जो एसेट्स हैं वो अवेलेबल हैं। और दूसरा हो सकता है उस टाइप की जो एसेट्स हमने कभी महंगी परचेज की थी अब सस्ती मिल रही हैं। डिप्लीशन, डिप्लीशन एक नेचुरल जो एसेट्स होती हैं उनमें जो समय के साथ, मौसम के साथ जो कमी आ जाती है उसे डिप्लीशन कहते हैं। उसके कारण भी उसकी वैल्यू में कमी आ जाती है। पासेस ऑफ टाइम, यस, जब मॉडल चेंज हो जाता है, अभी कोई वस्तु पुरानी परचेज की हो, अगर हम उसको अनयूज्ड भी रखें तब भी अगर उसको बेचना चाहे तो सेम कीमत पर नहीं बिकती, तो उसको पासेस ऑफ टाइम के कारण भी depreciation होती है। ये बातें सारी ध्यान रखना, इन सभी के कारण लगातार जो एसेट्स हैं उनकी वैल्यू में ग्रेजुअल गिरावट आती है, जो कमी आती है उसको हम depreciation कहते हैं, और ये सारे कारण है उस depreciation के। Need for charging depreciation, depreciation तो हो गई ठीक है, पर बुक्स में क्यों दिखाते हैं? घस गई कोई एसेट तो घस जाती, उसकी वैल्यू में कमी आ जाती तो ना दिखाते, पर क्यों दिखाते हैं? From accounting point of view हम बुक्स ऑफ अकाउंट में क्यों रिकॉर्ड करते हैं? That is the question. आओ इसका आंसर ढूंढते हैं to ascertain the true cost of production. जब किसी वस्तु की प्रोडक्शन होती है हम जनरली ऐसे सोचते हैं कि सिर्फ रॉ मटेरियल की कॉस्ट आई है, जो वर्कर्स लगे हुए हैं उनकी वेजेस की कॉस्ट आई है। ऐसा नहीं है भाई।
उसको बनाने में मशीनों का भी यूज हुआ है, मशीनें भी तो घस रही हैं, तो मशीनों की जो कॉस्ट है वो भी तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का हिस्सा है या नहीं। इस कारण depreciation जो लॉस हो रहा है उसको दिखाना जरूरी है। To certain true value of assets, asset की जो आज की वैल्यू है उसको दिखाना जरूरी है। कोई मशीन 10 साल पहले 1 करोड़ रुपीस की हमने उसको परचेज किया था, बिजनेस में लेकर आए, पर आज उसकी वैल्यू 1 करोड़ थोड़ी है, हम उसकी वैल्यू वैसी 1 करोड़ दिखाते रहे, वो तो अब पचास, 50 लाख की रह गई है। तो उसकी ट्रू वैल्यू प्रेजेंट पीरियड में किसी फिक्स एसेट की कितनी है उसको दिखाने के लिए भी depreciation को दिखाना जरूरी है। To retain funds for replacement, ये बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है भाई। जो सियाना बिजनेसमैन होता है ना, समझदार, वो पहले से ही अलर्ट रहता है कि ये एसेट एक दिन खत्म भी होगी, खत्म तो हो जाएगी ठीक है, फिर नहीं भी तो लानी पड़ेगी, उसके लिए पैसे कहाँ से आएंगे। जितनी depreciation होती है ना उसकी एक प्रोविजन बना लेते हैं, एक तरफ रिजर्व फंड रख लेते हैं वो। तो जब वो एसेट ऑलमोस्ट रिप्लेस की जाती है, नई एसेट परचेज की जाती है, तो ऑलमोस्ट उतना फंड बिजनेस के पास होता है, तो वो नई एसेट के साथ उसको रिप्लेस कर लेता है। तो उस रिप्लेसमेंट के लिए फंड्स कितना रखा जाए, वो डेप्रिशिएटेड वैल्यू के बराबर रखा जाए, उसको अकाउंट्स में कैसे रखा जाए, उसके लिए depreciation को दिखाना और चार्ज करना जरूरी है टू रिड्यूस टैक्स लाइबिलिटी। अगर बिजनेस में जो depreciation है लॉस है, अगर हम लॉस दिखाते रहेंगे तो सही मायने में जो प्रॉफिट हो रहा है वो भी कम दिखेगा, जिससे बिजनेस की टैक्स लाइबिलिटी कम होगी, जो देनदारी कम होगी गवर्नमेंट को, क्योंकि बिजनेस को तो लॉस हो रहा है, प्रॉफिट तो हो नहीं रहा। तो इस हालत में टैक्स की जो लाइबिलिटी है, देनदारी है, उसको कम करने के लिए भी charging depreciation is necessary to present true position of the business. ये बता चुका हूं, जैसे ट्रू कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होती है, बिजनेस की एक्चुअल हालत क्या है, बिजनेस की सारी एसेट्स की आज की प्रेजेंट टाइम में वैल्यू क्या है, उसको अगर दिखाना है तो depreciation को प्रोवाइड करके चार्ज करना बहुत जरूरी है। To know the true profit and loss, business का ट्रू प्रॉफिट एंड लॉस, सच में जो प्रॉफिट और लॉस हुआ है वो कितना है। अगर हम depreciation नहीं दिखाएंगे तो ऐसे लगेगा कि बिजनेस को तो बहुत प्रॉफिट हो रहा है, पर depreciation is loss. जितनी depreciation दिखाएंगे तो सही मायने में हमें पता चल सकेगा कि कितना प्रॉफिट या लॉस हुआ है। तो स्टूडेंट्स अब बात करते हैं methods ऑफ प्रोवाइडिंग depreciation, बड़ा इंपॉर्टेंट टाइम आ गया है इसके बारे में बात करने के लिए। यहाँ में मैंने 8 मेथड लिखे हैं, हम 2 करने वाले हैं। जनरली प्लस वन लेवल पे 2 ही मेथड से सारा काम चल जाता है, लेकिन आगे जैसे जैसे एडवांस रूम में हम बात करते हैं हायर स्टडी में, तब जाके ये सारे methods होते हैं। तो नाम क्या क्या है? Fixed installment, diminishing balance method, annuity method, depreciation fund method, insurance policy method, revaluation method, depletion method, machine hour rate method and many more. इतना ही नहीं है, इसके अलावा भी 2 3 4 मेथड होना है। एक माइलेज मेथड होता है, ये ध्यान रखना। ऐसे ही और भी सिंकिंग फंड मेथड होता है, तो बहुत से मेथड है भाई, लेकिन ये जो है मेथड पर हम बात करेंगे सिर्फ 2 की। Depreciation चार्ज करने के फिक्स एसेट्स के अकॉर्डिंगली डिफरेंट methods हैं, हर बिजनेस की अपनी पॉलिसी है। बात करेंगे हम fix installment method and diminishing balance method की। आज की वीडियो में साथ में न्यूमेरिकल्स भी करेंगे।
सबसे पहले बात करते हैं fixed installment method. Fix means स्थायी, और straight line method और ओरिजिनल कॉस्ट मेथड। भाई इस मेथड के तीन नाम है, कोई भी कह सकते हो। This is the oldest and simplest method of charging depreciation, सबसे पुराना मेथड है और सबसे सिंपल भी है। The life of asset is estimated and is written off equally in all the years. जो किसी भी फिक्स एसेट जिस पे हम depreciation चार्ज कर रहे हैं उसकी लाइफ को एस्टिमेट किया जाता है कितने साल है, और उस एसेट की टोटल वैल्यू को उन उतने ही ईयर्स में बराबर बांट दिया जाता है। भी इतनी इतना नुकसान हो गया क्योंकि लास्ट में वो एसेट बन गई zero. The amount of depreciation is such that the book value of asset is reduced to zero at the end of purposeful life of asset. मैं बता चुका हूं, मतलब मान लो हमने माना 10 लाख की एक मशीन परचेज की, उसकी लाइफ 10 साल है और लास्ट में उसकी वैल्यू बन जाएगी मान लो जीरो, तो हर साल कितनी मशीन का हाश होने वाला है, अभी घिसाई कितनी होने वाली है, एक एक लाख की ना, यही depreciation है। Fixed Installment method में एक बात ध्यान रखो, एक बार जो depreciation आ गई उतनी ही depreciation हर बार दिखाई जानी है, वो ही अमाउंट दिखाना है। अगर फर्स्ट ईयर 1 लाख पूरे साल की depreciation है तो नेक्स्ट ईयर भी 1 लाख, उससे अगले भी, उससे भी अगले, जितनी भी उसका लाइफ स्पैन है मशीन का, हर साल हम उतनी depreciation दिखाएंगे। ये ध्यान रखना भाई, पूरे साल की जब depreciation दिखाते हैं। ये है Fixed Installment method. इसी का कारण क्योंकि जो depreciation एक बार कैलकुलेट कर ली, वो आगे देखते हैं कैसे करते हैं, तो उतनी ही depreciation हर साल दिखानी है Fixed Installment method में। अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें बहुत काम आएंगी। रेजिडुअल और स्क्रैप वैल्यू क्या होती है, इसको स्क्रैप वैल्यू भी कहते हैं, also known as scrap value. Scrap समझ गए होगे भी, कबाड़, बचा खुचा। Yes, it is estimated proceeds expected from the disposal of an asset at the end of its useful life. The portion of an asset's cost equal to residual value is not depreciated because it is expected to be recovered at the end of an asset's useful life. बहुत इंपॉर्टेंट बात है। रेजिडुअल स्क्रैप वैल्यू वो एस्टिमेटेड वैल्यू है जो हम एक एसेट की एस्टिमेटेड लाइफ के अंत में उसका उस पोर्शन को अगर हम स्क्रैप के रूप में बेचें, रेजिडुअल मींस रिमेनिंग पार्ट्स के रूप में अगर हम उसको बेचते हैं, जो पैसा तब प्राप्त होता है उसको उसकी रेजिडुअल वैल्यू कहते हैं। रेजिडुअल वैल्यू पर कभी depreciation नहीं लगती, क्योंकि इसके बारे में ये सोचा जाता है कि ये पैसा आ जाएगा at the end of the life span of asset. तो depreciation जब कैलकुलेट करते हैं उसमें से रेजिडुअल और स्क्रैप वैल्यू माइनस कर देते हैं। ये एक एस्टिमेटेड वैल्यू है कि 10 साल बाद उसका स्क्रैप कबाड़ कितने में बिक जाएगा, रेजिडुअल वैल्यू।
यूजफुल लाइफ क्या होती है? Is the estimated time period that asset is expect, expected to be used starting from the date it is available for use and up to the date of its disposal or termination of use. बड़ा इंपॉर्टेंट बात है भी, यूजफुल लाइफ किसी एसेट का वो पीरियड होता है जितना एक संभावना होती है कि लगभग वो कितनी देर तक हम उसको यूज कर पाएंगे। जब वो उसको टर्मिनेट कर देंगे, डिस्पोज ऑफ कर देंगे कि अब ये यूजेबल नहीं है, that is a estimated period. क्योंकि किसी एसेट का हमें अंदाजा तो होता है ना कि कितने साल चलेगी, उसको उसकी यूजफुल लाइफ कहते हैं। Rate of depreciation is a percentage of useful life that is consumed in a single accounting period. थोड़ा टफ टेक्निकल वर्ड लिखा है भी इसमें। रेट ऑफ depreciation उस परसेंटेज वैल्यू को कहते हैं जो उसकी यूजफुल लाइफ में हर साल सिंगल ईयर में यूज होने वाला हिस्सा है, depreciation है, उस रेट को हम रेट ऑफ depreciation कहते हैं। एक बड़ी इंपॉर्टेंट इशू है, cost of fix assets include. जब हम फिक्स एसेट की कॉस्ट की बात करेंगे ना अभी इसमें, एक तो उसका परचेज प्राइस देखा जाता है, also include carriage and installation charges. उस एसेट को कैरी करके कैरीज एक्सपेंसेस होते हैं, अपने बिजनेस एस्टेब्लिशमेंट तक लेके आने का जो खर्चा होता है वो भी कॉस्ट का पार्ट होता है, और उसको लगाने के जो खर्चे आते हैं उसको इंस्टॉलेशन चार्जेस कहते हैं, वो भी कॉस्ट ऑफ फिक्स एसेट माना जाता है। ये ध्यान रखना जब हम numerical क्वेश्चन करेंगे इस बात को। फॉर्मूला फॉर फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट और straight line method और ओरिजिनल कॉस्ट मेथड कैसे निकालते हैं अभी depreciation, पहले फॉर्मूला देखते हैं। Depreciation पर एनम, हर साल की depreciation निकालेंगे कैसे, कॉस्ट क्लियर उसकी जितनी भी बनी उसमें से residual value और scrape value जितनी भी वो एस्टिमेटेड वैल्यू में स्क्रैप के रूप में वो बिक जाएगी, पैसे आ जाएंगे वापस। यस, जितना भी आ जाए कॉस्ट में से residual value निकालकर उसको उसकी यूजफुल लाइफ जो एस्टिमेटेड यूजफुल लाइफ है कितने साल चलेगी उसके साथ डिवाइड कर देंगे। एग्जाम्पल देखते हैं, छोटा सा short note. Suppose a manufacturing company purchase a machinery for 1 lakh. मान लो एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने 1 लाख में मशीनरी परचेज की, useful life of machinery are 10 year, उसकी यूजफुल लाइफ 10 ईयर है। Residual value of machinery is 20,000 और उसकी रेजिडुअल जो स्क्रैप वैल्यू है एस्टिमेटेड वो कितनी है 20,000। Depreciation कैसे निकालेंगे, वही formula, cost minus residual value. Cost 1 lakh थी, उसमें से residual value 20,000 माइनस की, कितना हो गया 80,000, डिवाइडेड बाय एस्टिमेटेड लाइफ, उसकी यूजफुल लाइफ कितनी है 10 ईयर बताया हुआ है क्वेश्चन में, 10 के साथ डिवाइड किया तो per year annual depreciation expenses कितने आ गए 8000। ये है Fixed Installment method, इसमें हर साल 8000 ही depreciation लगने वाली है। ये कारण है फिक्स हो गया ना अब ये, इस, इसी कारण इसका नाम Fixed Installment और straight line method कहते हैं अभी, या ओरिजिनल कॉस्ट मेथड भी है, क्योंकि ओरिजिनल कॉस्ट पर एक बार हमने depreciation कैलकुलेट कर ली, वही चार्ज होगी हर साल।
तो आगे बात करते हैं इसके journal entries for providing depreciation on fix asset. Fix asset पे हम depreciation दिखाने के लिए जर्नल एंट्रीज हैं कुछ। सबसे पहले ये एंट्री आपको सबको आती होगी, व्हेन एसेट्स परचेज, जब भी कोई एसेट परचेज करते हैं। मान लो हम मशीन की बात करेंगे, हमने मशीनरी परचेज की है, मशीनरी पे depreciation निकाल रहे हैं, कुछ भी हो सकता है, मशीनरी, बिल्डिंग, ट्रक, कार, कुछ भी भी। Machinery account debit to bank और कैश जब उसको परचेज करेंगे। Depreciation जब चार्ज करते हैं तो किसी भी मेथड से करें, जो उसकी ट्रांजेक्शन होती है वो यही बनती है, depreciation लॉस है, depreciation अकाउंट डेबिट, जितनी depreciation होगी उतनी ही उस फिक्स एसेट की वैल्यू कम हो जाती है। जब फिक्स एसेट परचेज की थी डेबिट थी, अब उसको क्रेडिट कर दिया। एंट्री वन की depreciation account debit to machinery account या कोई भी फिक्स एसेट जो भी हो। एक बात ध्यान रखना, जो depreciation at the end of financial year दिखाई जाती है, ये ध्यान रखना, साल के अंत में। Transfer of depreciation to profit and loss account, जितनी भी depreciation हर साल होती है, ये अकाउंटिंग प्रोसीजर है, वो लॉस है तो उसको हर साल उस depreciation को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को ट्रांसफर कर देते हैं। Profit and loss account debit to depreciation, depreciation debit थी, जब ट्रांसफर करेंगे तो क्रेडिट होगी, लॉस है तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट। ये जो दोनों एंट्रियां ध्यान रखो, यहां मैंने लिखा है ईच ईयर, ये एंट्रीज हर साल आएंगी भी, depreciation चार्ज भी होगी और depreciation ट्रांसफर भी होगी। पहली एंट्री जो परचेज की है ये तभी आएगी जब कभी किसी एसेट को परचेज किया जाएगा, जब सेल किया जाएगा ये उस साल आएंगी, when asset sold. Bank account debit to machinery account, जितने की भी बिकी, ठीक। उसके बाद अगर उसको बेचने पर प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट ऑन सेल, मान लो हमारे अनुसार वो एसेट चालीस हजार में बिक जानी चाहिए थी, उसकी वैल्यू हमारी बुक्स में चालीस हजार थी residual value के बाद, लेकिन फिर भी अगर वो साठ हजार में बिक गई तो प्रॉफिट हो गया, अगर चालीस वाली तीस में बिक गई तो लॉस हो गया। तो दोनों केस की एंट्रीज क्या है, machinery account debit to profit and loss अगर प्रॉफिट होगा, क्योंकि प्रॉफिट हमेशा क्रेडिट होते हैं तो profit and loss account credit, और अगर लॉस होगा, लॉस हमेशा डेबिट होते हैं तो profit and loss account debit, entry क्या बन गई, profit and loss account debit to machinery account. ये है जर्नल एंट्रीज, क्योंकि जब हम depreciation करेंगे numerical क्वेश्चन तो वहां अकाउंट बनेगा लेजर अकाउंट उस फिक्स एसेट का, तो उसमें जर्नल एंट्रीज काम आने वाली हैं। तो आओ स्टूडेंट्स बात करते हैं क्वेश्चन की। ध्यान से समझना और पढ़ना बड़ा इंपॉर्टेंट पीरियड है। अब एक मशीन के साथ ही हम करने वाले हैं, एक ही फिक्स एसेट है। A trader bought machinery on first April 2014 rupees one lakh twenty five thousand, whose useful life has been estimated five year. एक लाख पच्चीस हजार की मशीनरी परचेज की फर्स्ट अप्रैल को और उसकी यूजफुल लाइफ पांच साल लग रही है, लिखा हुआ है उसने। After the expiry of useful life, जब उसकी एक्सपायरी हो जाएगी तो अंदाजा था, था scrap value will realise twenty thousand, तो उसकी स्क्रैप वैल्यू है उसको बेचकर पच्चीस हजार मिल जाएंगे, ये एक एस्टिमेटेड होती है।
Prepare machinery account and depreciation account, जैसे एग्जाम में आता है मशीनरी और depreciation अकाउंट बनाना है। विद Fixed Installment method, ये लिखा होता है कौन सा मेथड लगाना है। फॉर फाइव ईयर, पाँच साल का आएगा तो पाँच का बनाना है, तीन का आएगा तो तीन का बनाना है। Books are close on thirty first March every year, हर साल इकतीस मार्च को बुक्स क्लोज हो रही हैं। भाई जो साल 2014 में फर्स्ट अप्रैल को शुरू हो रहा है वो फाइनेंशियल ईयर थर्टी फर्स्ट मार्च 2015 को खत्म होगा, ये ध्यान रखना। इकतीस मार्च को हम हर साल बुक्स क्लोज करते चले जाएँगे। सबसे पहले depreciation निकालते हैं, फार्मूला वही cost minus scrap divided by life of asset. Cost कितनी है one lakh twenty five thousand, scrap कितनी है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। जब इसमें से ये माइनस किए तो रह गया one lakh, divided by estimated life कितनी है उसकी फाइव, फाइव से डिवाइड किया। हर साल depreciation कितनी दिखाएँगे हम ट्वेंटी थाउजेंड, फिक्स कर दी हमने बीस हजार, क्योंकि ये Fixed Installment method है, ध्यान रखना ये, इसके तीनों नाम भी दिमाग में रखना। तो बनाते कैसे हैं अभी मशीनरी अकाउंट और depreciation अकाउंट हम बनाएँगे। ये है मशीनरी अकाउंट, यहाँ पे लेजर फॉलियो का कॉलम बना सकते हो आप दोनों तरफ, क्योंकि ये एक लेजर अकाउंट ही है। ओके, जब भी मशीनरी परचेज की तो एंट्री क्या होती है, ये मैंने साइड पे दिखाया machinery account debit to bank, आपकी सुविधा के लिए ताकि आसान रहे पोस्टिंग करना। अब ध्यान से देखो ये मशीनरी अकाउंट है, इसको डेबिट किया तो इसकी डेबिट साइड पे पोस्टिंग होगी टू बैंक, क्योंकि मशीनरी पे इफेक्ट किसका है, बैंक का। To bank account one lakh twenty five thousand, एक लाख पच्चीस हजार की मशीनरी परचेज की थी, याद होगा आपको क्वेश्चन, यस। नहीं याद तो पीछे दोबारा देखें, थोड़ा पीछे जाकर क्वेश्चन को दोबारा से पढ़ ले। Depreciation हमने चार्ज की थी, वहाँ वर्किंग नोट बनाया था हर साल बीस हजार बाय depreciation. इधर क्यों आई, क्योंकि depreciation जब चार्ज करते हैं तो उसकी एंट्री क्या होती है, depreciation account debit to machinery. Machinery account को क्रेडिट किया है, ये मशीनरी अकाउंट ही है, इसकी क्रेडिट साइड पे बाय depreciation आ गया, क्योंकि मशीनरी पे इंपैक्ट किसका है, depreciation का बीस हजार। बाकी बच गया इसका balance by balance carry down one lakh five thousand, एक लाख पच्चीस हजार, एक लाख पच्चीस हजार, ये हो गया हमारा टोटल करके पहला साल बंद। ध्यान रखो 2014 फर्स्ट अप्रैल को साल शुरू हुआ था, इकतीस मार्च 2015 को खत्म हो रहा है, और depreciation at the end of year ही आती है। ये हमारा फाइनेंशियल ईयर हर साल इकतीस मार्च को क्लोज होना है, ये लिख रखा है क्वेश्चन में। अब ये बैलेंस क्लोजिंग था, नेक्स्ट ईयर 2015 फर्स्ट अप्रैल को यही बैलेंस ओपनिंग बन जाएगा। ये कैरी डाउन था, सेम बैलेंस हमने ब्रॉड डाउन किया, to balance brought down first April को। अब फिर depreciation साल के बाद 2016 इकतीस मार्च को हमने दिखाई, प्रोवाइड की by depreciation account twenty thousand, fix instalment method है। फिर बैलेंस निकाला, इसका बैलेंस कितना बच गया वन लाख फाइव थाउजेंड से ट्वेंटी माइनस की एटी फाइव थाउजेंड।
टोटल किया वन लाख फाइव थाउजेंड। फिर बैलेंस को ब्रॉड डाउन कर लिया क्योंकि हमने पांच साल का मशीनरी अकाउंट बनाना है, एटी फाइव थाउजेंड। फिर depreciation चार्ज की Fixed Installment method है, बाय depreciation 2017 मार्च 31, ध्यान रखो साल के एंड में 1 अप्रैल 2016 को साल शुरू हुआ और 31 मार्च 2017 को साल शुरू हुआ, खत्म हुआ। ऐसे ही मैंने हर साल दिखाया, ये तीसरा साल है। बाय depreciation 20,000, फिर बैलेंस निकाला, बाय बैलेंस कैरी डाउन 85,000 में से जब 20,000 माइनस किया 65,000, दोनों साइड का टोटल 85,000 किया और अकाउंट बंद 3 साल का। अब चौथे साल में आ जाओ भी, ऑन फोर्थ ईयर आप देखेंगे जो बैलेंस यहाँ पे थर्ड ईयर में क्लोजिंग था वही फोर्थ को क्या बन जाता है, ओपनिंग। ये ध्यान रखना हर साल ऐसे ही होता है। 65,000 ओपनिंग बैलेंस बन गया, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन। अब depreciation चार्ज की बाय depreciation वही 20,000, बैलेंस कितना बच गया 45,000। वही बैलेंस फिफ्थ ईयर में पहुंच गए, ब्रॉड डाउन किया, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन 45,000 यहां पर ले आए जैसे हर साल कर रहे हैं। बाय depreciation फिर depreciation चार्ज की 20,000। और ध्यान रखो उसने 25,000 में residual value थी उसकी, वह उसने 25,000 में बेच दी बाय कैश 25,000। बड़ी हैरानीजनक बात होगी, ध्यान से सोचो, 45,000 बैलेंस था, 20,000 depreciation चार्ज की, 25,000 में बेच दी, बैलेंस क्या बचा, कुछ भी नहीं भी। अगर कुछ बैलेंस डेबिट या क्रेडिट होता वो प्रॉफिट या लॉस को जाता, ये ध्यान रखो। समझ आई मेरी बात? ये है ढंग। अगर प्रॉफिट होता, मान लो 25,000 है, बिक जाती 30,000 में, स्क्रैप वैल्यू 25,000 थी, मान लो 30,000 में सेल कर देता तो 5,000 बच जाते, तो वो प्रॉफिट दिखाते इस एंट्री के अकॉर्डिंग जो मैंने बनाई है, profit and loss to depreciation account. ये लॉस है। अगर प्रॉफिट होता depreciation account debit to profit, profit इस साइड आता है डेबिट साइड दिखाते to profit and loss, loss होता तो यहां दिखाते by profit and loss. Okay, ये है मशीनरी अकाउंट। अब बात करते हैं depreciation. यह depreciation अकाउंट एंट्री क्या थी, depreciation हर साल जब चार्ज करेंगे depreciation account debit to machinery या जो भी फिक्स एसेट। Depreciation अकाउंट बना रहे हैं, डेबिट किया है जनरल एंट्री में तो यहाँ पे डेबिट साइड पे टू मशीनरी 20,000। जितनी depreciation हर साल हमने चार्ज की वो सारी की सारी हर साल प्रॉफिट एंड लॉस को चली जाएगी। Profit and loss account debit to depreciation. अब depreciation को क्रेडिट किया है तो depreciation अकाउंट की क्रेडिट साइड में by profit and loss account, जैसे लेजर पोस्टिंग आपको आती होगी। पहले साल में कोई बैलेंस नहीं, 20,000, दो लाइन मारी, अकाउंट बंद। फिर इसी तरह से दूसरे साल to dep machinery by profit and loss, फिर तीसरे साल, फिर चौथे साल, फिर पांचवें साल, क्योंकि और कोई चेंज आया ही नहीं। हर साल 20,000 depreciation मशीनरी अकाउंट की जो हमने चार्ज की है और 20 की 20,000 depreciation प्रॉफिट एंड लॉस को जा रही है। ये ध्यान रखो दोनों entries at the end of year है भाई।
यहाँ 2014 फर्स्ट अप्रैल से अकाउंट शुरू हुआ था, पर हमने थर्टी फर्स्ट मार्च को दिखानी है depreciation, और साल के एंड में ही हमने उसको प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करना है। हर साल ऐसे ही कर रहे हैं। ये है depreciation account. That is a complete question of fixed installment method. मुझे लगता है समझ आ गया होगा। तो स्टूडेंट्स अब बात करते हैं डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड, या इसको रिटर्न डाउन वैल्यू, घटा हुआ घटता हुआ मूल्य, डिमिनिशिंग कम होता हुआ। रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड क्या है भाई, ध्यान से। Return down value method is a depreciation technique that applies a constant rate of depreciation to the net book value of assets each year. ये शब्द बड़ा इंपॉर्टेंट है, net book value of assets each year. ये भी depreciation चार्ज करने की एक टेक्निक है, मेथड है, जिसमें एक constant rate, rate means percentage, दस परसेंट बीस परसेंट हर साल चार्ज किया जाता है, बट नेट बुक वैल्यू पर, कॉस्ट पर नहीं। हर साल depreciation चार्ज करने के बाद जितनी वैल्यू कम हो जाएगी उस पर फिर मान लो depreciation दस परसेंट चार्ज करने, एक लाख depreciation थी, जो कम होगी वैल्यू नेक्स्ट ईयर उस पर दस परसेंट करेंगे, फिर जो उसकी वैल्यू और कम होगी उससे अगले साल उस कम हुई वैल्यू पर करेंगे depreciation, वही दस बीस परसेंट जो भी होगा। यही कारण है इसको डिमिनिशिंग बैलेंस, कम होता हुआ बैलेंस, और रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड जिसकी वैल्यू डाउन होती जा रही है बुक्स में, यही कारण है इसका नाम ऐसा है। इसमें फिक्स नहीं है depreciation, फिक्स रेट है उसका परसेंटेज दस परसेंट बीस परसेंट, पर जिस पर कैलकुलेट करना है वो वैल्यू हर साल कम होती है फिक्स एसेट की, जितनी depreciation हो जाएगी इस साल में उतनी उसकी रिटर्न डाउन वैल्यू कम हो जाएगी। फिर अगले साल उसे कम हुई रिटर्न डाउन वैल्यू पर फिर वही दस बीस परसेंट जितनी भी depreciation का रेट होगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली वो चार्ज करते हैं। The value of assets go on diminishing year after year. हर साल depreciation के कारण एसेट की वैल्यू कम होती चली जाती है और depreciation is charge on that declined value, और depreciation उस कम हुई वैल्यू पर चार्ज की जाती है। ये फिक्स्ड नहीं है, अब हर साल depreciation का अमाउंट चेंज होगा, परसेंटेज जो रेट है वो सेम रहेगा। तो स्टूडेंट्स एक छोटी सी एग्जांपल करते हैं समझने के लिए कैसे कैलकुलेट करते हैं। Let the cost of asset on first January 2012 कर लेते हैं। 2012 with 1 lakh and the depreciation is charged at 10% with diminishing value method. बता रखा है उसने, कम होता हुआ जो वैल्यू मेथड है वो लगाना है हमने, डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड अब फिक्स्ड नहीं है, 10% के हिसाब से depreciation चार्ज करनी है। Calculate the depreciation for 4 year, 4 साल की depreciation कैलकुलेट करके दिखाओ भाई। ये वर्किंग नोट है, एक तरह का रफ काम जो करते हैं, पर हम सीख जाएँगे इससे कि डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड से depreciation कैसे चार्ज करते हैं। सबसे पहले हमें पता है उसकी कॉस्ट जो एक एक दो हजार बारह को 1 लाख थी, उस पर हमने 10% depreciation कैलकुलेट की, 1 लाख होगी।
वन लाख पे जब हम टेन परसेंट कैलकुलेट की तो depreciation कितनी आ गई? Ten thousand. Written down value, written down value जो कम हो गई वैल्यू एक एक दो हजार तेरह को कितनी रह गई? नब्बे हजार। फिर उसके बाद depreciation 2013 की हमने चार्ज की। अब वन लाख पे नहीं करेंगे, कम हुई वैल्यू, कम हुई वैल्यू कितनी थी? नब्बे हजार। नाइन्टी थाउजेंड पे टेन परसेंट हमने कैलकुलेट किया and the amount is nine thousand, तो हमारे पास जो depreciation है वो नाइन थाउजेंड आ गई डियर स्टूडेंट्स, ये देखिए। और उसकी रिटर्न डाउन वैल्यू एक एक दो हजार चौदह को अगले साल के शुरुआत में कितनी होगी? इक्यासी हजार, एटी वन थाउजेंड। इसके बाद नेक्स्ट ईयर की depreciation अब इस रिटर्न डाउन वैल्यू पर होगी इक्यासी हजार पर, टेन परसेंट रेट वही है, कितना आ गया? एट थाउजेंड वन हंड्रेड। फिर रिटर्न डाउन वैल्यू कितनी होगी नेक्स्ट ईयर में? Seventy two thousand nine hundred. अब फोर्थ ईयर की जो depreciation है वो सेवेंटी टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड पर जो डिमिनिश्ड वैल्यू है उस पर कैलकुलेट होगी टेन परसेंट, वो आ गई सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड नाइन्टी। इस ढंग से कम होते मूल्य पर वो fix rate of depreciation charge करते हैं। रेट फिक्स है लेकिन जिस पर चार्ज करते हैं वो कम हुई वैल्यू है, डिमिनिशिंग वैल्यू जो होती है हर साल depreciation को डिडक्ट करने के बाद। तो स्टूडेंट्स अब एक डिटेल क्वेश्चन का, let a machinery is purchased on first January 2008। एक मशीनरी परचेज की विद नाइन्टी थाउजेंड, नब्बे हजार की। Six thousand are spent for carriage and four thousand spent on installation. छह हजार उसको लेके आने का, कैरेज का खर्चा पड़ा, चार हजार उसको लगाने का खर्चा, इंस्टॉलेशन चार्जेस लगे। Depreciation is charged at ten percent with written down value each year on thirty first December. हर साल इकतीस दिसंबर को दस परसेंट depreciation हमने चार्ज करनी है। मेथड भी बताया होता है, रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड, कम हुए मूल्य पर depreciation लगानी है। और साथ में हम मान लेते हैं we have to prepare machinery account for three year. मान लो तीन साल का बनाना है, चार का आएगा तो चार का बनाएंगे, हम तीन का बना रहे हैं। अब यहाँ पे मशीनरी अकाउंट बनाया, सेम वही ढंग। देखो ध्यान से, जनरल एंट्रीज वही है, depreciation मशीनरी परचेज की, परचेज की वैसी एंट्री, जब depreciation चार्ज करेंगे ठीक वैसी, depreciation को हर साल प्रॉफिट एंड लॉस को ट्रांसफर करेंगे वैसी जैसे फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट में था, उसमें चेंज नहीं है, depreciation कैलकुलेशन करने में चेंज है। सबसे पहले मशीनरी परचेज की टू बैंक नाइन्टी थाउजेंड, उस पर छह हजार कैरीज का एक्सपेंसेस आया, चार हजार इंस्टॉलेशन का, एंट्री वन की machinery account debit to cash, machinery account debit to cash, ये सारा मशीनरी की कॉस्ट का पार्ट है अभी फिक्स एसेट्स के मामले में, ये ध्यान रखो। तो अब वो मशीनरी की कॉस्ट कितनी बन गई? वन लाख। अब टेन परसेंट depreciation चार्ज करनी है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को करेंगे, ये फर्स्ट जनवरी की एंट्री थी। बाय depreciation, जब हमने वन लाख पे टेन परसेंट कैलकुलेट की depreciation टेन थाउजेंड आ गई, तो मशीनरी की value at the end of year first year के एंड में कितनी रहेगी? नाइन्टी थाउजेंड। वो हमने बैलेंस दिखाया, क्लोजिंग बैलेंस, और दोनों तरफ का टोटल वन लाख करके सेम बैलेंस अगले साल के शुरू में क्या बन गया? ओपनिंग बैलेंस, उसको ब्रॉट डाउन कर लिया। फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड नाइन को टू बैलेंस ब्रॉट डाउन नाइन्टी थाउजेंड हमने यहां पर लिख दिया।
अब depreciation चार्ज करनी है फिर टेन परसेंट, पर अब वन लाख पे नहीं, अब इस जो रिटर्न डाउन वैल्यू है इसकी रिटर्न डाउन वैल्यू ये है जो कम होके कम आई, जो कम हो गई है पहले से depreciation को डिडक्ट करने के बाद। अब नाइन्टी थाउजेंड पे जो टेन परसेंट हमने कैलकुलेट किया तो depreciation आ गई नाइन थाउजेंड बाय depreciation. बाकी बैलेंस निकाल लिया, by balance carry down eighty one thousand, ये क्लोजिंग बैलेंस था सेकेंड ईयर के एंड में। अब थर्ड ईयर के स्टार्टिंग में यही ओपनिंग बन जाएगा, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, वही बैलेंस हमने आगे ले आए, ब्रॉट डाउन कर लिया इक्यासी हजार। उसके बाद अब फिर depreciation कैलकुलेट करेंगे डिमिनिशिंग वैल्यू मेथड से, एक, अब इक्यासी हजार पे टेन थाउजेंड, टेन परसेंट कैलकुलेट करेंगे, वो आ गया एट थाउजेंड वन हंड्रेड। बैलेंस कितना बच गया seventy two thousand nine hundred. दोनों साइड का टोटल मिलाया and that is the closing of machinery account for three years. समझ लगा स्टूडेंट? अब जल्दी से depreciation अकाउंट भी करते हैं, उसमें वही Fixed इंस्टॉलमेंट की तरह जैसे पहले बताया था, हर साल जब भी depreciation चार्ज करेंगे, एंट्री बताई थी depreciation account debit to machinery, तो हर साल यही होने वाली है। बट ध्यान रखो भी साल के एंड में थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार तेरह को भी टू मशीनरी, यहां भी टू मशीनरी, यहां भी टू मशीनरी। हर साल depreciation कितनी कितनी आई थी रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड से, टेन परसेंट वन लाख पे टेन थाउजेंड, फिर उसकी वैल्यू रिटर्न डाउन नाइन्टी थाउजेंड रह गई थी, नब्बे हजार पे टेन परसेंट नाइन थाउजेंड, फिर उसकी वैल्यू कितनी रह गई थी एट्टी वन थाउजेंड, एट्टी वन थाउजेंड पे जब हमने depreciation कैलकुलेट की वो एट थाउजेंड वन हंड्रेड आ गई। इस ढंग से depreciation हमने हर साल शो करनी है और जितनी depreciation है वही प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को जाएगी। एक एक साल को करते चले जाएंगे। जैसे पहला साल है depreciation account debit to machinery, to machinery आ गया ten thousand. Same depreciation profit and loss को ट्रांसफर कर दी, प्रॉफिट एंड लॉस डेबिट है क्योंकि लॉस होएगा, profit and loss account debit to depreciation, depreciation account को क्रेडिट किया तो क्रेडिट साइड पे क्या आ गया by profit and loss account. Ten thousand दोनों साइड बैलेंस किया, इसका कोई बैलेंस नहीं बचता भी, इसका कोई कैरी डाउन और ब्रॉट डाउन नहीं है। सेकेंड ईयर में फिर depreciation टू मशीनरी आ गई, फिर प्रॉफिट एंड लॉस को ट्रांसफर कर दिया, फिर थर्ड ईयर में depreciation एटी वन हंड्रेड आ गई, फिर प्रॉफिट एंड लॉस को ट्रांसफर कर दिया। इसमें कोई बैलेंस नहीं बचने वाला क्योंकि जितनी भी depreciation होती है वो सारी की सारी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को चली जाती है। ये है student complete question of diminishing balance method of depreciation. Clear? तो students I think the whole concept is clear. There are many more videos on my channel regarding different commerce subject, business, e-business, economics, accountancy and motivational as well. आप उनको भी देख सकते हो। Accountancy से रिलेटेड बहुत सी वीडियोस हैं, बहुत सी और आने वाली होंगी, तो इनको देखते रहिए लगातार। Myself Hit Abhilashi Sharma will be here again very soon with you with new videos as well. Thank you very much.